Now and press the bell.
नमस्कार, दिल्ली क्राइम पे आपका हार्दिक स्वागत है। मैं जीवन सिंह बिष्ट आज उत्तराखंड के चंपावत डिस्ट्रिक्ट के लोहाघाट क्षेत्र पे हैं। तो जिस शख्स से, जिस खास मेहमान से हम आपको मिलाना चाहते हैं, उनको कोई परिचय देने की ज़रूरत नहीं है। उनको हर कोई जानता है, हर कोई समझता है। उनकी फीलिंग, उनकी बात करने का स्टाइल, हर चीज़ एक डिफरेंट है। तो सीधा हम चलते हैं जो चंपावत डिस्ट्रिक्ट के अध्यक्ष हैं। नमस्कार सर, दिल्ली क्राइम पे आपका हार्दिक स्वागत है।
जी धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद।
पहले पहले अपना इंट्रोडक्शन दे दीजिए सर।
हाँ मैं खुशाल सिंह अधिकारी हूँ, जिला पंचायत अध्यक्ष चंपावत।
जिला पंचायत अध्यक्ष चंपावत डिस्ट्रिक्ट से हैं। सबसे पहले 2019 के चुनाव सर चढ़कर बोल रहा है, तो सर क्या तैयारियां हैं आपकी पार्टी की और आपकी पार्टी की जो तैयारी है थोड़े से उनमें व्यक्त कीजिए।
जी, हमारी पार्टी की तैयारियाँ ये हैं कि 2014 में हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो जो वायदे किए थे, 2000 करोड़ रोजगार देने, युवाओं को रोजगार देने की बात की थी, अयोध्या में राम मंदिर बनाने की बात की थी, और उसके अलावा जो उन्होंने अपने कार्यकाल में किए, जीएसटी में जैसे जनता परेशान रही और नोटबंदी में जो जनता परेशान रही, उन पर चर्चा न होते हुए, क्योंकि सेना के जवान उन्नीस सौ इकहत्तर में भी, पैंसठ में भी लड़ाई लड़ चुके हैं और उन्होंने ऐसा प्रोग्राम पहले भी कर चुके हैं और इस बार भी किया तो अच्छी बात है। सेना तो सेना की वजह से तो हम सुरक्षित हैं, पर सेना की राजनीति करते हुए हम तो ये कहेंगे कि जो उनने वायदे किए थे उन वायदों पर आएँ और जनता के सामने उन वायदों को रखें।
अच्छा, तो सर तैयारियां तो पांच सीटें हैं सर, पांच सीटों में से सर आपकी लमसम कितनी सीटें निकलने के चांस हैं?
बिल्कुल पाँच की पाँच सीटें हमारी निकलेंगी कि ये जुमलेबाजों से लोग सब जान चुके हैं।
अच्छा
उत्तराखंड की भोली भाली जनता ये एक बार ठगी जाती है, बार बार ठगने में नहीं आती है। ये देवभूमि है, यहाँ पर छलावा नहीं चलता है, इसलिए पूरी पाँच की पाँच सीटें हमारी कांग्रेस की झोली में आनी है।
अच्छा, सो सर एक चीज़ और कहना चाह रहा हूँ, जो सर जो पहाड़ के लोग हैं वो बाहर की तरफ प्लान कर रहे हैं सर, इतना विकास होने के बाद भी, सब कुछ होने के बाद भी प्लान क्यों कर रहे हैं सर?
जी, जो प्लान की बात है, हमारे माननीय मुख्यमंत्री हरीश रावत जी ने इसके लिए बहुत बेड़ा उठाया था, जो कि उस समय भी माननीय प्रधानमंत्री जी ने ज़बरदस्ती का यहाँ राष्ट्रपति शासन लगाने की कोशिश की थी। बावजूद उसके हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने उस समय तत्काल में मडुआ, झुमरा, जो हमारे घर की खेती, हमारी पहाड़ की संस्कृति को जागृत करने के लिए हरेले त्यौहार को आगे बढ़ाना, इन यहाँ की जो सांस्कृतिक त्योहारों को आगे बढ़ाना और यहाँ की जो पैदावार थी उसको आगे बढ़ा करके उसमें बढ़ावा दे रहे थे ताकि हमारे जो छोटे कृषक लोग हैं वो यहाँ रह सकें। परंतु वर्तमान सरकार ने इस पर ध्यान देते हुए एक जो पूरे प्रदेश में ठेकेदारी का माहौल बना रखा है, बस उनको तो पैसा कमाना, पैसा लूटना है। जीरो टॉलरेंस की बात करने वाली सरकार हर जगह उनके विधायकों को देखिए, उनके सांसदों को देखिए, यहाँ तक कि माननीय मुख्यमंत्री जी भी यही बात करते हैं कि हमने तो विकास की बात नहीं करते हैं, हम वो कहते हैं हमने यहाँ का विकास ठप कर दिया, ये हमारी उपलब्धि बताते हैं।
अच्छा, तो सर हाँ एक चीज़ सवाल और एक बहुत ही फोकस वाली बात है सर, जो सरकार का एक गोल्डन कार्ड बनना, आयुष्मान जो जो योजना चल रही है सर, जो आयुष्मान की योजना के जो कार्ड बन रहे हैं, हमारे डिस्ट्रिक्ट में ऐसा हॉस्पिटल नहीं है जो सर सारी कंप्लीट आपने का काम हो सके। जैसे कोई लंबा बीमार हो जाता है तो ऐसा डिस्ट्रिक्ट में कोई हॉस्पिटल नहीं है सर।
ना ना, ये तो ये तो बीजेपी वालों का जुमलेबाजी है, ये तो ठग ठग लोग हैं, ये ठगने का काम करते हैं। उस जब से इनका आयुष्मान कार्ड बना है उसके बाद भी देखिए कितने लोगों की मौतें हो चुकी हैं। हमारे इसी ज़िले में अभी इतने लोग परेशान हैं, कहीं पर उनका इलाज नहीं हो रहा, कोई इनके स्वास्थ्य कार्ड को लेने को कोई हॉस्पिटल तैयार नहीं है। ये मात्र जुमला है, गरीबों को ठगना इनका काम है और कहीं पर कोई ऐसी सुविधा, स्वास्थ्य संबंधी सुविधाएं नहीं मिल रही है।
अच्छा सर, 2019 में आपकी सरकार आती है केंद्र पे, तो क्या डिफरेंट होगा, क्या देखने को मिलेगा?
हम्म, हम्म। 2019 में अगर हमारी सरकार आती है, जिस प्रकार इन्होंने बड़े बड़े घराने के लोगों को अरबपति से आगे बढ़ाने की कोशिश की, हमारी सरकार की मंशा है कि छोटे तबके के लोग, जो कमज़ोर तबके के लोग हैं, वो आगे बढ़ें। जैसे कि हमारे माननीय राहुल जी ने, राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल जी ने ये संकल्प लिया है, जो ही वो हमारी सरकार बनेगी किसानों का ऋण माफ़ कर दिया जाएगा।
अच्छा।
जो निर्बल तबके के लोग हैं उनको छः हज़ार रुपया प्रति माह के हिसाब से उनको पेंशन के रूप में दिया जाएगा। ये हमारी सरकार की सोच है।
अच्छा सर, हमारे दिल्ली क्राइम की न्यूज़ की तरफ से देशवासियों को, जो आपके क्षेत्रवासी हैं, क्या संदेश देना चाहते हो?
बहुत बहुत धन्यवाद आपको, आप ऐसे इतनी मेहनत करते हैं, आपके इस चैनल को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं और मैं ये शुभकामनाएं देता हूं कि आगे आकर आप खूब आगे बढ़ें और आपके इस चैनल को सभी लोग चैनल को देख के प्रभावित हों।
धन्यवाद सर, हमसे जो आपने इतना टाइम दिया, बहुत बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
Thank you.